आई वी एम तो सौरब कैसे हैं आप ए प्रणे मैं बिल्कुल अच्छा हूँ तुम बताओ बैंगलोर की बारिश का मज़ा ले रहे हूँ एकदम क्या जबरदस मौसम है इस बार दो ऐसे गर्मी हुई नहीं बैंगलोर में मैं सुबा से देख रहा हूँ जैसे मैं आसमान चूरा हो ना ढंग से बरस रहा है और ना रुक रहा है तो मैं तो आज की बारिश दे बिल्कुल खुश नहीं हूँ मैं मेरा मन कर रहा था कि उपरवाले से बोलू कहीं एमसील तुम को चाहिए थोड़ी से लगा रहा है वैसे सौरब अभी 15 अगस्त आया है और हम लोगों का आजादी दिवस मना रहे हैं हम सब भारत वासी तो उस पर एक चर्चा होनी चाहिए और इस बार पुल्याबाजी हम और आप ही करते हैं तो आज क्यों ने इस बात पर चर्चा की जाए कि आजादी का मतलब क्या हुआ है भारत के लिए और पिछले 70 सालों में अब तो कितने साल हो गए अभी 72 साल है बई 71 साल हो गए 18 है न, 2018 47 से 71 साल कंप्लीट हो चुके तो 71 साल में हुआ क्या और किन माईनों में हम कह सकते हैं कि भारत ने काफी प्रोग्रेस किया है और किन माईनों में हम शायद पीछे रह गए हैं उस पर एक चर्चा तो होनी बनती है बिल्कुल, यह अच्छा समय है थोड़ा जिसको कहते हैं लेखा जोखा करने के लिए देश का लेखा जोखा आदमी खुद का भी करता है कभी-कभी जनम दिन होता है तो भई यहां इतने साल हो गए है तो क्या किया है और क्या करना है तो देश को भी एक लेखा जोखा करना चाहिए कि इतने साल हुए है हमने क्या किया और क्या और करना है हाँ, और यह क्योंकि अक्सर क्या होता है आजादी के दिन हम लोग आजादी को celebrate करते हैं मतलब अंग्रेजों को हम लोग उने पचाड दिया और वापस भेज दिया और कौन से स्वतंतरता से नानी थे वो सब discussion होता है पर ठीक है आजादी हो गई उसके बाद से मान लेजिए 16 अगस्त 1947 से लेकर अभी तक हमने क्या किया है उस पर चर्चा थोड़ी कमी होती है तो उस पर ही बात करते हैं उसको और इसमें लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि वो भी कोई हमको भूलना नहीं चाहिए क्योंकि unprecedented achievement तो थी और जो हिंदुस्तान ने किया उसके बाद उसने सारे बाकी देशो के लिए रास्ता खोला भी और एक तरह से रास्ता दिखाया भी कि किस तरह से एक peaceful और अच्छा transition किया जा सकता है colonialism से आजादी की थरफ और वो हमको भूलना नहीं चाहिए कि किन-किन लोगों ने बहुत-बहुत sacrifices किये हमारी आजादी के लिए और इस बात में काफी discussion चलता रहता है कि किस वजह से आजादी हुई किसका contribution ज्यादा रहा कम रहा वो मुझे लगता है कि वो competition जो है history का competition शायद कम होना चाहिए मुझे एक चीज ज्यादा लगती है कि हमारी जो स्वतंतरता की लडाई थी उसने हमें एक देश बनाया और जो हमारा रूप है आजाद दे बड़ा success क्या रहा है सबसे बड़ी सफलता पिछले 71 सान में क्या रही है भारत की अगर सबसे बड़ी सफलता बोलोगे तो उसमें तो एक ही मेरे को बड़ी सफलता लगती है कि अभी पूरा भारत जो है वो अब तक एक है और अब तक democratic है और ये मेरे को लगता है कि सबसे बड़ी क्योंकि जब आजादी हुई थी तब तो बहुत लोगों को डाउट था कि ये देश कितना देर चलेगा चलेगा भी कि नहीं चलेगा इतने अलग-अलग लोग हैं इतनी अलग-अलग भाशाएं हैं इतने आपस में इतना violence के साथ हुआ ही था नेबर्स के साथ लड जो है आज हम उसको फार ग्रांटेड लेके चलते हैं और मुझे लगता है कि हमें नहीं लेके चलना चाहिए कि लोगों को जो हमने आजादी के बाद में एक तो यूनिवर्सल फ्रेंचाइज किया कि सब को वोटिंग का अधिकार दे दिया जो कि एक दुनिया में सबसे पह उसके बाद भी हम टिके हुए हाँ बिल्कुल और मतलब हम लोगों ने जिस तरह के राश्टर का निर्मान किया जो गणतंत्र, लोकतंत्र जो जिस टाइप का निर्मान किया तोर हम लोगों ने अपने दूसरे एपिसोड में इसके बारे में काफी चर्चा भी की टी गणत साल बात भी वो ठिका हुआ है वो एक काफी सफलता की बात है और आप एक तरीके से देखे तो जो European Union का जो European Community है वो 1975 में स्टार्ट हुआ था वो तब से जो करने की कोशिश कर रहे हैं और आज तक भी सफलता होने नहीं मिल पाई है वो एक तरीके से भारत राष्ट ने 1947 में ही कर दी और वो प्रयोग अभी तक चला आ रहा है तो ये काफी मतलब बड़ी achievement है बिल्कुल और EU तो हम बोल सकते हैं अभी Brexit के बाद तो वो प्रयोग थोड़ा सा कमजोर पड़ गया है तो ठीक है बाकी में इंडिया इंड जो है वो अभी भी एक साथ है लेकिन UK तो उसमें से लग तो रही रहा है कि definitely अलग हो जाएगा और at least अभी तक तो हिंदुस्तान के गंट तंतर से ठीक है ये भी चीज़ है कि European Union काफी loose federation है तो अलग होना हसान है हमसे जो अलग होना जाते हैं उनको होने भी नहीं देते है असानी से लेकिन जैसे भी कहें थोड़ा कुछ लोगों से जोड़ जबर्दस्ती करके कुछ की को मनाव के और किसी को दुलार से कुछ ना कुछ करके हमने सब देश एक करके रखा हुआ है हाँ और उससे मुझे याद है मैं अभी हमारी जो एक्स्टरनल मिनिस्ट्री के वेबसाइट है उस पर अमबेडकर की सभी राइटिंग्स और सभी स्पीचेज किताबे सब फ्री में अवेलेबल है तो मैं पढ़ रहा था वो मैं सोच रहा हूँ इस में वही पढ़ूंगा अमबेडकर की ने क्या क्या लिखा था तो अमबेडकर ने हर विशे पर मानो कुछ न कुछ जरूर लिखा है तो उन्होंने linguistic states पर भी लिखा है और बहुत ही उनके unique विचार थे इस पर क्योंकि वो बोल रहे थे कि हमें linguistic states होने चाहिए भाषा के आधार पर हमारे राज्य होने चाहिए पर वो ये भी बोल रहे थे कि हर राज्य की भाषा finally official language जो है वो हिंदी होनी चाहिए मतलब English होनी चाहिए पहले और eventually हिंदी भी हो जाए तो कोई बात नहीं है तो बहुत अलग विचार थे और मैं अभी भी सोचता हूँ कि तब 1955 का जो लेक था उसमें बोल रहे थे वो कि भारत मतलब एक uncertainty सी थी लोगों में कि हम लोग रहेंगे या नहीं एक साथ एक डर सा था पर अब वो हम लोगों ने cross कर लिया है खाखो देते पकी बात है अब राजाजी जो तमिलाडू में उन्होंने हिन्दी लगा दी थी ना कम्पल सरी उनने सो I think आजादी से पहले ही जब वो तमिलाडू में थे तो उन्होंने स्कूल्स में जो है हिन्दी कम्पल सरी तो और इसके खिलाफ खुब रोश हुआ था और मुझे एक बार मैं जवालाल नहरू के letters to the chief minister पढ़ रहा था तो इतना समझ में आता है कि जबकि linguistic states बन गए थे तब भी नहरू को एक उम्मीद सी रहती थी कि शायद हम इसको reverse कर देंगे और वो जो है बोलते थे कि हिंदुस्तान में क्यों linguistic तो उन्होंने एक letter में लिखा हुआ है सब chief ministers को बेसिकली नहरू को लगता था जैसे पूरा हिंदुस्तान है जिसमें अनेकता में एकता है हर state को भी वैसे ही अनेकता में एकता होनी चाहिए तो हर state उनके दिमाग में एक mini इंडिया था तो एक तरीके का recursive जैसे अगर mathematics और computer science में होता है recursive fractal kind of architecture कि भई एक हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान का ही प्रतिविम उसके अंदर छुपा हुआ है खुब सारे हर राज भी वैसा होना चाहिए ये तो बहुत ही दिल्चस्प सवाल है सौरब इसके उपर तो पूरी एक अलग से पुल्याबाद ही होना चाहिए और हमको ऐसे किसी को लेकर आना चाहिए जिन्होंने कनडा या तमिल या मराथी भाषा को पूरा फॉलो किया है और भारत में कैसा उसका हिस्ट्री रहा है उसके उपर चर्चा की जानी चाहिए लेकिन हाँ तो हम अभी जो एक फॉर ग्रांटेट लेके चलते हैं कि हिंदुस्तान का ये स्वरूप है वो इतना ग्रांटेट नहीं था और मेरे को सबसे तुमने क्योंकि अंबेटकर की बाद छेड़ी और मैंने यही चीज नहरू की भी पढ़ी थी तो उससे मुझे लगता है देखो कि मतलब हमारी सीनियर लीडर्शिप की काफी अलग विचार थे लेकिन उन्होंने बोला कि ठीक है जिस डारेक्शन में लोगों का मन है उन्होंने उससे सहमती भरी यही थोड़ा अगर ताना शाहिव एगरा होती तो कोई कहता ना छोड़ो भई सब लोग हिंदी बोलेंगे या सब लोग अंग्रेजी बोलेंगे और कोई यह सब क्या कहते है सवाल जवाब कि कोई गुंजाईश नहीं होने चाहिए हाँ जैसा चाइना ने किया हाँ उन्होंने वो सिंप्लिफाइड चाइनीज बना दी और कहां सब लोग सिंप्लिफाइड चाइनीज बोलेंगे और क्या मतलब जो मैंडरिन भाशा है वो सिर्फ एक बीजिंग के अराउंड का एक डायलेक्ट था और सौ से भी ज़्यादा भाशा है थी स्वाबाविक सी बात है इतना बड़ा देश है वो भारत जैसा तो उसमें भी कई भाशा है थी और कई भाशा है एक दूसरे के साथ mutually intelligible भी नहीं है लिखते सही सेम तरीके से हैं पर समझ में नहीं आईगा किसी को जो शांगाई में कैंटनीज बोल रहा है और जो मैंडरिन बोल रहा है पर आज उन्होंने पुरा इंपोस कर दिया 1949 में और अब एक ही भाशा रहेगी और तुम चाइना छोड़ो एक्शली फ्रांस भी एक एक्जांपल है फ्रांस में भी ऐसा ही था और फ्रेंच रेवलूशन के बाद उन्होंने पूरे फ्रांस में जो पैरिस की फ्रेंच भाशा थी उसको उन्होंने compulsory करवा दिया तो एक तरह से यह चीजें थोड़ी मैं बोलूँगा modernization और industrialization का भी नतीजा है क्योंकि आप सब जगे standards चाहते हैं और समानता और मेरे खाल से यह हमेशा थोड़ा वाद विवाद रहेगा कि कितनी diversity आप tolerate करना चाहते हैं और आपके लिए economic progress कर सकते हैं लेकिन आप अपना culture काफी खो देते हैं और दूसरी side में अगर आप क्या कहते हैं सारे ही लोगों की अलग-अलग रहे तो फिर आप शायद इतने गरीब हो जाएं कि आपको मतब सिर्फ culture तो खा नहीं सकते हैं तो कहीं तो एक आपको बीच में balance ढूड़ना पड़ता है और मेरे साब से हिंदुस्तान ने थोड़ा balance, diversity की तरफ ज़्यादा ढूड़ना है और दूसरी तरफ कम और ठीक है मेरे साब से ये हर देश की अपनी choice है कोई एक किसी इंसान को थोड़ी decide करना चाहिए हिंदुस्तान में ये जो decision हुआ है ये कुछ लोगों का decision नहीं है ये एक grassroot decision है कि हम कहां पर आकर करे टिके हैं तो ठीक है ये तो एक बात हुई उससे एक और जुड़ी हुई सफलता है ये भी है कि हमारा एक ही समविधान रहा है मतलब उस तरीके से तो एक consistency रही है कि और आप देखेंगे हमारे सब पडोसी देशों में कई-कई समविधान रहे हैं और समविधान का बदलना मतलब राष्टर का बदलना है एक तरीके से और कई और राष्टर को बदलना आसान नहीं होता तो उसके चलते काफी हुआ नहीं है हमारे आपे तो वो भी एक सफलताई मानेंगे राष्टर की बिलकुल बिलकुल ये और हलके में लेने वाली तो बिलकुल चीज़ नहीं है और जैसे हमने बोला हमारा मतलब समविधान ऐसा है कि जिसमें ये सब विभिनताएं जो हैं वो थोड़ी आपस में हम कारण होता तो ये स्टेट को तो कभी विभाजित नहीं होना चाहिए था और नौर्थ में तो थोड़ा ऐसा ही है तो उन्होंने बोला था नौर्थ में भी आल दे स्टेट्स यूपी, एमपी इसी प्रिंसिपल पे और छोटे-छोटे भावों में विभाजित होने चाहिए और मैपस भी है उस किताब में मतलब अरे वाजा, उनका प्रपोजल है इस चीज़ का हाँ, हाँ, बहुत बढ़िया किताब है मतलब छूटा सा लेक है वो कुछ दस पेज का, मैं तो सबको रेक्मेंड करूंगा वो हाँ, ने, ने, अमबेटकर तो दस पेज में बहुत कुछ लिखते थे, क्यूंकि वो एकदम सीधी बात करते है, घुमा फिरा के तो कुछ कहते नहीं है तो ये अमबेटकर की सबसे अच्छी चीज़ है कि घुमाना फिराना नहीं आता है उनको वो एकदम सीधी बात करते है मुद्दे पे जाके बिलकुल और क्या सफलता है रही है सारविया, अब थूड़ा सफलता है विफलता है, दोनों की तरफ देखते हैं तो और सफलता मैं बोलूँगा प्रणे, एक तो हम economic sense में तो बोली सकते हैं कि जो भी हम किसी कोई भी parameter उठा लें 1947 का उससे तो हालत बहुत-बहुत बहतर है आज की date में मैं बोलूँगा तब चाहे हम famine का record ले लें भुकमरी वेगरा जो है वो तो बिलकुल खतम होगे भुकमरी नहीं खतम हुई है क्योंकि थोड़ी बहुत तो 90's, I would say 90's तक भी सुनाई देती थी कि भई काला हांडी जैसी जगह में भुक से लोग मर गए बीच में अभी हाल-फिलहाल में भी एक ख़बर आई थी जहां भुक से कुछ बच्चे मर गए लेकिन ये by and large मैं बोलूँगा कि ये problem हिंदुस्तान से चली गई और famine की जो सूखा ग्रस्थ हो जाते थे वो तो खतम हो गई और उसमें तो काफी बड़ा हाथ democracy का है जैसा अमर्ते सेन ने बंगाल famine को research करके ये उसी के लिए उनको noble prize भी मिला था कि उनका prediction था और भारत में तो एक दम सही उत्रा है हाँ और सौरब मतलब भुकमरी तो actually काफी कम हो गई है और NSSO का कुछ जो data था कुछ सालों पहले उन्होंने बोला था कि अब 99 प्रतिशत लोग भारत में कम से कम एक बार तो खाना मिलता है लोगों को वो बहुत कम नंबर था 1947 में तो अब भारत का problem कुछ पिछले कोज दर्शकों से कुपोशन रहा है malnutrition ना की hunger बिलकुल बिलकुल और यही चीज़ हम हर बाकी चीज़ों में भी देख सकते हैं चाहे हम infant mortality देखने की कितने छोटे बच्चों की death हो जाती थी उस जमाने में और आज की और in general average age ही देखने तब कुछ 32 साल थी और अभी 66 साल के करीब होनी चाहिए तो हर चीज़ में फरक आया और मैं बोलूगा जैसा हमने hunger में तुमने बोला की quantity तो हमने बना ली है लेकिन quality का issue है तो अब लोग खाते तो हैं लेकिन अब खाने की quality पे हम लोग ध्यान देते हैं कि protein intake कितना है दूद और बाकी चीज़ों का सेवन कितना हो रहा है सबजियां कितनी लोग खाते है फल कितने खाते हैं और इस चीज़ पे हम लोग का ध्यान है और ये चीज़ मैं बोलूगा कि हर क्षेत्र में ऐसी ही है जैसे बिजली के लिए ही बोल सकते हैं कि बिजली अब बहुत जगों पर है लेकिन बिजली की quality क्या है उस चीज़ के बारे में तो हभी भी काफी question mark लगा रहता है कल मैं कोई फरिदाबाद जैसी जगे इंडेस्ट्रिल टाउन है वहाँ से मैं किसी अपने मित्र जन से मिल रहा था और वो बता रहे थे कि दिन में 16 घंटे बिजली आती है फरिदाबाद जैसी जगे बतलब हो तो डेली का satellite town satellite town तो कहते है बतलब ऐसा नहीं है कि 8 घंटे नहीं आती है पर 2 घंटे आती है फिर 1 घंटा नहीं आती है तो पूरा time UPS लगा के रखा हुआ है उसी तरह से सेम चीज़ में हिंदुस्तान का हल हर जगे पर है पानी में देख लो पानी अभी ऐसा कोई हिंदुस्तान ने प्यासा तो नहीं मरता है लेकिन आप पानी की quality देख लो और पानी की quality तो काफी खराब है और सबको उसके और यह एक तरीके का public failure है हमारा यह नहीं कि municipality से ही अच्छा पानी आए सबको अपने घर में पानी साफ करना खुद पड़ता है घर में आपको वालना पड़ेगा आप बाहर की किसी चीज़ पे भरोसा नहीं कर सकते तो सब लोग एक छोटा सा अपना दूइप बना के रखते हैं जिसमें सब कुछ ठीक रहे और बाकी बाहर एक महासागर में आपको जाना पड़ता है और फिर जो है आप सब एकदम आपको ध्यान रखना पड़ता है कि भई ये महासागर में तो सब शार्क वार्ख हैं अनी सौरब और स्वास्त में तो आप स्पेसिफिकली देखिए तो हम पोलियो चैसी बीमारी पूरी तरीके से eradicate हो गई है भारत में और small box वो भी काफी चिंदा की बात थी और उसी कुछ दिनों पहले मैं सब्तर की कोई movie देख रहा था जिसमें वो बोल रहे थे कि हैजा हो गया है cholera, वो भी अब मतलब अब सुनने में नहीं आता है हाँ, बिलकुल, बिलकुल वो सब की पूरा गाओं हैसे की चपेट में आ गया टाइप की चीज़ें तो नहीं होती है या फिर, I mean, चेचक वगरा, वो सब, तो मुझे एक जो काफी हिंदुस्तान के लिए बोला जाता है, कि भई हिंदुस्तान, कोई जो भी failure वाली conditions है न, उससे तो हमने निजाद पा लिया है तो अंग्रेजी में वो जो word यूज करते हैं कि हिंदुस्तान failing state नहीं है, flailing state है कि भई, जैसे तैसे जो है, चलता रहता है काव, ऐसा भी नहीं है कि एकदम कहकेते हैं सीधे एकदम तन के खड़े हो जाएं कि भई, यहाँ, यह तो हो गया है, नहीं कुछ थोड़ा just about first division कर लेते हैं distinction तो नहीं मिलती है कहीं पर भी, बर ठीक है, 61% mark हर चीज में हम ले आते हैं तो वैसा कुछ हाल है हमारे हर क्षेत्र में mobile phone में भी देख लिए ठीक है उसने पूरा देश बदल दिया है, सब के पास में लेकिन quality of mobile देखेंगे तो, मतलब call drop तो हर जगे, लोग hello hello करके signal ढूंते ही रहते हैं चार बार redial करकर ही आपको किसी से conversation खतम कर सकते हैं सब चलता रहता है और हमको शायद काफी आदत भी है क्योंकि हर शेत्र में ऐसा ही है ऐसा नहीं कि कोई भी ऐसा शेत्र है जहाँ पर बहुत ही अच्छे से चीज चल रहा है तो ये एक और एक तरह से ये भी बोल सकते हैं कि ये शायद अच्छी चीज़ है कि अब हमारा ध्यान quality पे है कम से कम quantity वाली चीज़ है तो पीछे छोड़े quality पे discussion हो रहा है वही इस बात का परिचायक है कि quantity तो मिल गई है मतलब आगे की problem सोचो और सौरब हम लोग health की बात करे रहे तो infant mortality rate एक ऐसा map dund है जो काफी commonly use होता है हर देश को health वेवस्था के बारे में जानने के लिए क्योंकि वो काफी चीज़े बताता है कि एक साल के बच्चों को खाना मिल रहा है या नहीं और इसका मतलब ये भी है कि उनकी माओं को वो portion कैसा मिल रहा है pregnancy में कैसा खाना मिला था वो सब एक single number में काफी अच्छा proxy है basically और उसमें भी आप देखिए तो 1970 तक ही 130 बच्चे एक साल से कम उम्र की आयू में ही उनकी मौत हो जाती थी और आज वो number हो गया है 40 ये एक लाख में से नहीं हर 1000 में 40 तो 1000 में 40 फिर भी बड़ा number है लेकिन एक से बहुत कम है और इसमें एक ये है कि कम तो हुआ है number पर हमारे कुछ पडोसी देशों ने काफी इससे भी कम गटा है अब 40 से 30, 20 की और भी काफी देश चले गए है हमारे जैसे ही देश तो वो एक थोड़े मतलब mixed result है महाँ पर ने ने ये तो मतलब मैंने का हम कोई भी पैमाना देख लें तो उसमें सफलता हैं बहुत ज़्यादा हैं और हिंदुस्तान की ज़्यादा tragedy ये है कि हम शायद कुछ चीज़ें और अच्छी और जो अच्छी कर सकते थे वो उतनी नहीं करी है मतलब अब per capita income वेगरा भी देखें तो काफी पहले से तो बहुत अच्छी है लेकिन हमारे साथ ही कि जो देश थे चाइना, साउथ कोरिया वेगरा जो ज़्यादा जल्दी उन्होंने अपने आपको change किया और साफ साफ दिखता है कि अब हमें और उनमें बहुत ज़्यादा अंतर आ चुका है, वो हमारे ही साथ शुरू हुए थे, लेकिन अभी हमसे कम से कम नहीं तो चार गुना आगे हैं हर पेमाने पर, तो चाइना शायदा अच्छा एक्जामपल है क्यूंकि साउथ कोरिया जैसा देश शायद एक हमारे स्टेट जितना है या उससे भी छोटा तो एक वैसे छोटे देशों को बहुत compare नहीं करना चाहिए क्यूंकि उनकी अलग उनकी अलग समस्या है दूसरा मैं बोलूँगा ये तो ठीक है हम indicators की बात कर रहे है लेकिन एक मॉलिक रूप से क्या हमारे देश में कमी रह गए ये थोड़ा उस पर भी discussion करते है मेरे दिमाग में जो चीज आती है कि जैसे कुछ fundamental चीज़े है जो कि हमको अभी भी लगता है कि बहुत important नहीं है हमने democracy की तो बहुत तारीफ करी लेकिन काफी ये चीज़ को लेकर awareness तो बहुत है कि भी democracy काफी decentralized होनी चाहिए और एकदम grass route तक जानी चाहिए और यसी लिए हमारे पास 73 और 74 भी amendments भी हमने बनाई थी जिनसे panchaiti raja और municipality वेगर, panchaiti raja सब लोग जानते है, municipality raja नाम की तो कोई चीज़ी नहीं है ना इंडिया में तो शेहरों का governance कैसे होना चाहिए और गाओं का governance कैसे होना चाहिए और उनको कितना power मिलना चाहिए, तो हमने एक चीज़ है कि ठीक है 47 में एक तरीके की democracy शुरू हुई लेकिन वो हर स्तर तक ठीक से नहीं पहुँची है ये एक बहुत बड़ा मुझे लगता है एक fundamental failure है अभी तक हमारे लिए और ये बाकी चीज़ों से काफी कुछ जुड़ा हुआ जैसा हमने बोला कि क्यों हमारे पास basic सुविधाएं जो हैं वो सिर्फ 61-62% लेके ठीक है फर्स डिविजन आ गया लेकिन 62 नंबर है तो उसी टाइप का हाल इसलिए है क्योंकि एक जो हमारे पास एक बड़े लेबल पर democracy है उससे हमने ये सब तो अच्छे से decide कर लेते हैं कि हमारे पास state कैसी होनी चाहिए लेकिन घर के सामने की सड़क ठीक होनी चाहिए घर में पानी बिजली जो basic चीज़े हैं वो ठीक से आनी चाहिए वो चीज़े नहीं है ठीक क्योंकि democracy उस level पर काम नहीं कर रही है और आप देखें सौरब तो 1947 में इनिशेली हम लोगोंने कुछ नए नए शहर भी बनाय थे जैसे भुवनेश्वर चंदिगर शायद पर उसके बाद पिछले 71 सालों में कोई भी नया ऐसा city नहीं बनी है जिसमें काफी लोग गए हैं काफी उसका उद्धार हुआ है ऐसे बहुत कम example है हमारे पास मेरे को जैसा लगता है कि हिंदुस्तान में नई city बनने के लिए एक नई state बनानी पड़ती है उसकी राजदानी के लिए उसकी राजदानी के नाम पर एक city बन जाती है तो चंदिगर एक अपाध है वो भी ठीक है राजदानी के नाम पर भी बनी थी क्यूंकि ठीक है पंजाब और उसके बाद भी देखो मतलब पंजाब हर्याणा का विभाजन भी हुआ तो उसने का नहीं चंदिगर तो हमें चाहिए वही हम राजदानी दोबारा नहीं बनाएंगे बिलकुल मतलब common राजदानी का अर्थ ही है कि दोनों एक शहर नहीं बना पाए दोनों को एक एक शहर नहीं बनाना था गांधी नगर बन गया है हमदाबाद के थोड़ा बगल में कि ठीक है गुजरात को एक अच्छी नही राजदानी बनानी थी एक नया राइपूर एक अच्छी नई स्टेट बन गयी क्योंकि 36 गड़ा गया देहरादून का थोड़ा जो भी बोलें उधार हो गया वहां के नागरिक थोड़े परशाने के अमरा शहर अचानक से बड़ा हो गया है देहरादून स्टेट भूवनेश्वर उडिसा की वज़े से बन गया तो और अब अमरावती बन रही है आंधप्रदेश में और फिर भी इतनी जद्दो जहदे सारा का सारा अभी जो लड़ाई जगड़ा वो यही है कि यह राजधानी के पैसे कौन देगा एक स्टेट बनाना तो हमको शहर बनाना ही नहीं आता है जबकि बड़े अजीब सी बात है कि शहर बनाने में इतना पैसा बनता है कि सबका फायदा होता है और यह एक ट्रैजडी है कि इतना प्रॉफिटेवल काम हम नहीं करना चाहते है तो सब का मन होना चाहिए क्योंकि शहर बनने से शहरी करण सीधा-सीधा जो है वो wealth create करता है सब के लिए कुछी का नुकसान नहीं होता है तो एक तो चीज़ है कि पैसा तो जरूर बनता है और सब लोग अमीर होते है शहरी करण का सीधा-सीधा मतलब पूरे दुनिया में अगर देख लें तो शहरी करण बढ़ने से और इसका एक जिसको कहना जी एक तरह से simple mathematical principle है कि अगर खुब सारे लोग एक साथ रहें तो उनका जाल बन जाएगा और जाल बनने से जो है आपस में वो जो जाल है जो network है वो अपने आप wealth create करता है क्योंकि अगर N लोग है तो उनका जाल N square network बनाता है तो अपने आप जितना बड़ा N होगा उतना बड़ा N उससे बहुत बड़ा N square होगा और उसकी ये सारी चीजें है कि ठीक है थोड़ा crime भी बढ़ता है और बाकी थोड़ी दिक्कते भी बढ़ती है लेकिन wealth तो बहुत ज़्यादा बढ़ती है तो हमको जो democracy का failure है वो है कि quality खराब है हमारे शेहरों की लेकिन at least quantity तो वहाँ पर बढ़ानी चाहिए थी वो एक जगे है जहां हमने quantity भी ठीक से नहीं बढ़ाई हाँ बिल्कुल वो तो काफी मतलब एक disappointing सी बात है और quality में भी देखें तो मतलब तुम देखो आजादी से पहले अब देखो तो पटेल जो थे वो एहमदाबाद के मेर थे नहरू जैसा आजमी एहलाबाद का मेर था सुभाष चंद्र बोस और उनके भाई कैलकटा चलाते थे तो बड़े-बड़े दिगज नेता हमारे शेहरों के मेर हुआ करते थे और ये चीज एक तरह से हमने खो भी थी कि एक तरह से जो grassroots democracy होती है ये अच्छे नए politicians को मौका भी देती है उपर आने का अभी ये जो चीज़ा ये खतम हो गई है इससे हमारा नया talent आना भी जो है वो खतम हो गया है और कहीं-कहीं मुझे लगता है शायद इसलिए ये चीज़ नहीं होती क्योंकि जो state level के politicians हैं वो डरते भी है कि अगर हम grassroots democracy कर दें तो ये शेहर के जो politician है ये हमारे ऊपर चड़ जाएंगे और पर सौरव ये भी है कि शायद तब भारत के लोगों को mayor where position से ही संतुष्ट रहना पड़ता था इसलिए वो लोग पहले mayor बने फिर वो hope कर रहे थे कि आगे हो आज की rate में वो ऐसे होते तो सीधे CM या PM बनने की सुच्ट पर उतने ही लोग थोड़ी है हिंदुस्तान में हमको ये क्यों मानके चलना चाहिए या फिर शायद ये है कि शायद हिंदुस्तान में उतने ही लोग है कि हर चीज में कुछ कंपनियां बहुत ही अच्छी होंगी कुछ लोग बहुत ही अच्छे होंगे और उसके बाद जो है नीचे हमको नहीं मिलता है broad base नहीं है और उसका अगर कारण देखा जाए तो usually bad schooling होती है और basic schooling भी मैं कहूंगा कि एक बड़ा failure है इंडिया का कि हमारा talent broad base क्यों नहीं हो रहा है और इसको हाप schooling का failure मान सकते है अब PISA result आये थे ना 2009 में जहांपे हम कितने कुछ 170 वी rank पे थे दुनिया में हाँ हाँ और उसके बाद हम लोग ने PISA ranking को ही band कर दिया हाँ क्यूंकि हमको अच्छा नहीं लगा ना यह देखके कि भई नहीं हिंदुस्तान थोड़ा unique है हम 170 हमने मानने से ही मना कर दिया कि हम 170 है मेरे को लगता है वो तो सच्छा है कि शाद हमारा जो basic education है वहाँ पे तो हमारा सिर्फ quantity पे ही focused अभी तक तो था कि enrollment figure क्या होना चाहिए और कुछ-कुछ जगों पे तो enrollment figure ऐसा आंकड़े है कि वो population से भी ज़्यादा है हाँ वही मतलब gross enrollment ratio तो 100% से ज़्यादा हो गया है कई जगों पर वो उसमें भी same है quantity problem तो मतलब इतना solve हो गया है कि अब वो थोड़ा शग होने लग गया है उस पर और क्वालिटी पर बिल्कुल ध्यान नहीं है अब बात चलनी शुरू हुई है लेकिन quality पर कोई ध्यान नहीं है बिल्कुल education में यह एक बहुत I mean यह बहुत दुखी बात है अच्छी बात यह है कि अब at least quality पर discussion हो रहा है पर सौरव इसमें भी मुझे कभी-कभी लगता है कि school education तो एक nutrition program जैसे हो गया है मतलब हम लोग बोलते हैं midday meal scheme हो गया है और वो काफी success रहा है health outcomes के लिए वगरे वो मैं भी मानता हूँ पर midday meal scheme purpose था क्या school का मतलब midday meal scheme थीक है school एक अच्छा माध्यम है और midday meal scheme अच्छी चीज़ है मतलब काफ दुनिया में बहुत देशों में उसको एक successful तरीका माना गया है कि nutrition हर बच्चे तक पहुँचाना है तो हर बच्चे को school में पहुँचा है दिया तो उसके बाद nutrition school से डाल दो लेकिन ये एक बहाना होता है ये main कारण तो नहीं हो सकता और main main काम है school का बच्चे को पढ़ाना और वो तो नहीं हो रहा है और उसमें मैं अभी बोल सकता हूँ कि पैसे की भी कमी नहीं है भी मैं बीच में देख रहा है सारे states के education budget जो है at least budget तो काफी अच्छे है मतलब पूरा budget का जितना growth rate है मैं बिशले 2-4 साल का देखा काफी states का सिर्फ मतलब दिल्ली का काफी hype रहता है कि दिल्ली ने बहुत अच्छा किया और दिल्ली ने बाकियों से ज्यादा अच्छा किया है उसमें कोई शक नहीं है आम आदमी party ने ये एक चीज़ में बहुत ज्यादा पैसा कर लेकिन बाकी states को ऐसे कम नहीं है उनसे हर स्टेट ने कुछ 20-25 परसंट का ग्रोथ रेट है एडुकेशन बजेट का जबकि टोटल बजेट स्टेट का कुछ 8-10 परसंट बढ़ रहा होगा लेकिन एडुकेशन बजेट 20 परसंट की रेट से बढ़ रहा होगा तो एडुकेशन में अभी सबका खूब पैसा लगता है सेंट्रल गवर्ण्मेंट का जितना पैसा लगता है उसके मुकाबले में ही लग रहा है पैसा स्टेट का अब उसमें देखे तो वैसे शिक्षा में सिर्फ प्राइमरी एडुकेशन ही नहीं सब लेवल्स पे थोड़ा हम लोग कमजोर विकेट पर ही हैं उसमें उच्षिक्षा के बारे में वरुनागरवाल से बाती की थी हम लोगोंने कुछ एपिसोड पहले उसमें भी हम लोगों को सक्सेस नहीं मिला है मतलब एक टाइम पे जो टॉप की उनिवर्सिटी थी सेंट्रल उनिवर्सिटी और स्टेट उनिवर्सिटी गुजराद उनिवर्सिटी अलाबाद ये सब आज की डेट में तो और ही कमजोर होगी नीचे चली गई है बिलकुल मतलब मैं ये बिलकुल ठीक मानता हूँ कि एजुकेशन में कॉलिटी बहुत बहुत बड़ा हमारा फेलियर है अब हम ये नहीं कह सकते कि ये पैसे की कमी से है हमको दूसरे कारण ढूणने चाहिए पैसा है अभी देश में इस काम के लिए तो है और डर की बात ये है सौरप की आगे भी मुझे अब लगता है जैसे प्राइमरी एजुकेशन नूट्रिशन प्रोग्राम का में फोकस हो गया मतलब माध्यम ही उसका एम हो गया वैसे ही मुझे लगता है अब हायर एजुकेशन भी एक जॉब मिलने की दृष्टी कोन से या फिर जॉब भी नहीं उसमें अभी कास्ट या फिर रेप्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए वह सवाल आ गए है ना कि ये की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए तो मुद्दे काफी बदल गए हैं अभी बिलकुल बिलकुल तो वो एक तरह से जब अभाव हो तो फिर सबको लगता है कि हमको शेयर मिल रहा है कि नहीं और मैं बोलूँगा कि जो यूजली कास्ट और रेप्रेसेंटेशन की डिमांड है वो मेंली एक डिमांड तो मुझे लगता है जो एकदम शोशित कास्ट रही है historically उनकी डिमांड तो इसलिए रही है क्योंकि उनको उनको एक voice होनी चाहिए तो मैं बोलूँगा वो थोड़ी हक की बात है लेकिन जो आजकल जो की बीच बीच में लोग गाड़ियों में आकर के प्रोटेस्ट कर रहे है तो समझ में आ रहा है कि ये लोग बिलकुल पिछडे और शोशित वर्क के नहीं है और वो लोग बोल रहे हैं कि अब हमको भी कास्ट के हिसाब से हमारा है हक और हिस्सा चाहिए और वो मैं बोलूँगा overall अभाव की वज़े से क्योंकि jobs है नहीं तो फिर लगता है कि बस अब जितने बची कुछी चीज है वो सब जरह अपने अपने हिस्से में बांट लें बजाए ये सोचने की कि पूरा हिस्सा कैसे बढ़ाया जाए सबके लिए बिलकुल अग्रिकल्चर के बारे में क्या बोलोगे प्रणे वो एक बड़ा हिस्सा है हिंदुस्तान का तो क्रिशी जो है वो अब कोई सुखा तो आया नहीं है और पहले हम लोग अनाज वगारा इंपोर्ट किया करते थे आज कल काफी चीज़ों में एक्सपोर्ट वगारा करते हैं लोगों का खान पान काफी बढ़ गया है दूद पहले तो बहुत कम लोग पिया करते थे और अब बहुत ज़्यादा लोग दूद अंडे वगारा खाते हैं तो एग्रिकल्चर सेक्टर के बारे में तुम्हारा क्या मनना है इसमें ये success story है इंडिया की या ये भी हम B-plus हैं कि बस first division में मतलब 61% है मैं तो first division में बिलकुल नहीं रखूंगा agriculture को मुझे लगता है ठीक है मतलब passing number की तरफ वो भी थोड़ा doubtful लगता है supplementary number दूगा race marks से 34 number पर pass कर दो supplementary exam देना पड़ेगा supplementary देना पड़ेगा ये थो थोड़ा तुमने ज्यादा नीचे खिरा दिया हाँ क्योंकि देखिये सौरब मतलब भारत जैसी young population है हम लोग सरकार कुछ भी नहीं करती है तो भी 6-5 प्रतिशत वृद्धी तो होई जाती है पर फिर भी agriculture की उरद्धी सिर्फ 1-2 परसेंट पर ही रहती है और services और manufacturing sector को compensate करना पड़ता है कि हमारा overall growth 5 परसेंट है और आप देखेंगे अभी से नहीं problem रहा है मतलब फिर से embed करने भी इसके बारे में लिखा था उनका पहला paper 1917 में agriculture पर ही था और उन्होंने भी यह लिखा था कि agriculture में कुछ जादा ही लोग है और agriculture एक productive job नहीं रहा है उससे भी पहले सबसे पहले 1880 में एक paper आया था जिसमें वापस यही बात बोले गई थी कि भारत में agriculture sustainable नहीं रहा तो हम लोग मतलब 100 साल से जादा हो गए है कि यह problem है यह recognize हुआ है पर आज भी agriculture वही है हम 2 प्रतिशत पर ही है green revolution हुआ ठीक है उसके बाद कुछ सालों के लिए व्रिद्धी 3 प्रतिशत हो गए पर फिर भी आज तक average ले तो 2 प्रतिशत के around ही चल रहा है हमारा तो यह तो बहुत failure ही मानूंगा मैं मुझे लगता है agriculture में लेकिन ऐसा ही रहेगा परणे तुमारा expectation जो service और industry से है ना वो agriculture से नहीं हो सकता क्यूंकि growth देखो कहां से आता है growth usually technological innovation से आता है और technological innovation अगर एक drastic बोलें तो agriculture में दो ही हुए हैं अगरिकल्चर बहुत समय से वैसा ही चला रहा तो innovation obviously industry और service में जाता है और agriculture में देखा जाए तो एक सबसे बड़ा innovation था कि हमने जो invention किया कि नाइट्रोजन को आसमान से पकड़के सीधे खाद में कैसे डालना चाहिए तो यह जो invention था जब पहले एक बार योरोप वरोप में तो काफी बात चल रही थी जिसको कहते है न मालसूजियन प्रॉबलम की हम इतना खाना ही नहीं उगा सकते कि जितनी हमारी आबादी है और इसका finally जो तोड़ निकला था कि जिसको बोलते है नैप्था का जो यूरिया का basically invention हुआ कि कैसे artificially बना सकते है और उसकी वज़े से फिर अचानक से agriculture में boom आया कि भई हम फटा-फट खूब चीज़ें होगा सकते है उसके बाद में अगर देखा जाए तो mechanization ही एक दूसरा तरीका और उसमें वो दोनों चीज़ें अब जुड़ी हुई है हिंदुस्तान में labor इतना ज़्यादा है और capital कम है तो आप mechanization कैसे करोगे तो अगर mechanization होगा तो तुमको growth दिखेगा पर mechanization नहीं है तो growth कैसे दिखेगा और हम खूब mechanize करके agriculture sector में growth तो कर लें पर वो एक तरीक एका jobless growth हो जाएगा तो मैं बोलूँगा कि ज़्यादा failure हमारे दूसरे sectors का है कि वो इतने चेजी से नहीं grow की है कि उन्होंने वहां की labor को suck कर लिया हो क्योंकि लोग तो चाहते हैं job करना लेकिन job है कहां तो मैं बोलूँगा ठीक agriculture में ज़्यादा लोग है ये कारण नहीं है ये symptom है 1917 में कारण हो सकता है आज की date में कारण नहीं है हमको तब से लेके 100 साल हो गए ना अम बेट करके paper को 1917 से अभी 2018 तो ये 100 साल में इतना industrialization होना चाहिए था कि वो लोग जो है वो absorb हो जाते इंडस्ट्री और सर्विस में पर वो नहीं हुए मुझे लगता है कि तुमने जो बाकी sectors को passing mark दे दी है वो क्यों अगर वो distinction वाले होते तो agriculture passing पे आ गया होता ऐसा मुझे मुझे लगता है हाँ मुझे भी ठीक लग रहा है में प्रॉब्लम तो जादा लोग dependent है उस पे वो है पर सौरब चिंता की बात यह है कि फिर भी agriculture में जादा लोग हैं पर आप देखें demands भी आज तक कैसी रही है हम लोगों ने इतनी subsidies दी है कितनी मतलब अवसरलागत कितनी है इन सब चीजों पर subsidies दी है कही चीजों पर agricultural protest होते रहते हैं हर साल लोग या तो अगर कीमत कम हो गई तो लोग खाना बाहर फेक देते हैं जमीन पर और फिर उस पर protest होते हैं और फिर अगर अच्छी फसल हुई तो फिर MSP के उपर होता है हर बार protest तो ये सब भी cost है जो पूरे हर भारतिय को मतलब incur करना पढ़ रही है लेकिन मुझे लगता है उसका कोई चारा नहीं है अब इतने सारे लोग है agriculture में तो आप क्या कीजेगा उनका ध्यान तो रखना है और एक और भी चीज़ है कि एक तरह से ये global economy है और agriculture almost हर country में protected subject है ये कोई हिंदोस्तान unique नहीं है subsidies वगारा हर country में agriculture में खूब है तो अगर सिर्फ हम नहीं देंगे और मान लो हम अपनी open economy कर दें जहांपे बाकी country अपने farmers को subsidy दे रहे हैं और हमारे farmers unprotected है और उनसे उनको लड़ना पढ़ रहा है तो बड़ा मुश्किल है तो ये मुझे लगता है थोड़ा पेचीदा मामला ये इसका असान सा तरीका नहीं है कि सिर्फ हम subsidies खतम कर दें या फिर हम market को ज़्यादा deregulate कर दें मैं बोलूगा कि ठीक है हिंदुसान का regulation जितना होना चाहिए उससे तो ज़्यादा tight है लेकिन हमको थोड़ा smarter regulation चाहिए और agriculture और trade policies के बीच में ज़्यादा अच्छा तालमेल चाहिए और ये इतना आसान subject तो नहीं है जो कि मैं बोल दूँ कुछ एक line में कि ये इसका solution या ऐसा होना चाहिए तो कोई subject नहीं होता है पर हाँ यहाँ कुछ गरबर तो है हाँ और मतलब आप ये भी देखिए कि जैसे आप दूद का success बोला अपने milk revolution भारत सबसे ज़ादा milk produce करता है पर consume भी सबसे ज़ादा शायद भारत भी हो जादा है हाँ हम export तो नहीं करते है तो क्यों ऐसा क्यों नहीं है कि भारत number one exporter है इसका पूरे विश्व में और थोड़ा बहुत हम दूद अभी भी import करते हैं ऐसा नहीं है कि अब यह सबसे बड़े exporter यह New Zealand अगरा जैसे देश है ना जो कि इतने छोटे से देश है और पूरी दुनिया में दूद सप्लाई कर रहे है और मैं बोलूँगा कि success है modern dairy practices का मुझे लगता है कि dairy ऐसी चीज़ है जहाँ शायद यह हो जाए अगर यह हम बेवकुफी की policies थोड़ी छोड़ दे जो कि हमको पीछे ले जा रही है क्यूंकि cattle का full life cycle है अगर आप यह नहीं करेंगे तो फिर कोई रखेगा नहीं और आप देखें तो इसलिए हिंदुस्तान में जो है भैसे बढ़ती जा रही है और गाये कम होती जा रही है क्यूंकि आप I mean cow slaughter पर बैन लगाते रहेंगे तो हम उनको मतलब decide करना पड़ेगा कि यह religious value की चीज़ है या फिर इसकी economic value भी है या फिर उसकी value economic value की वज़े से अगर religious value हम ज्यादा उसकी importance रखेंगे तो वो अपने अब कम हो जाएगी क्यूंकि हमने हमेशा देखा यह जिन चीज़ों की economic value होती है वो बढ़ती जाती है तो लोग उनका पालन भी कम करेंगे पर मैं बोलूगा कि success यह चीज़े जहाँ पर trend अच्छा है मेरे हिसाब से प्रणे और अगर हमारी थोड़ी policies ठीक रहे न तो एक दिन हम दूद एक्सपोर्ट कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते पर मैं बोलूगा शायत कि हमको करना चाहिए क्या एक चीज़ यह भी हमको देखनी चाहिए खासकर agriculture में बहुत ध्यान रखना चाहिए हमको कि हमको बहुत ज़्यादा पानी की खपच होने वाली चीज़ों को export नहीं करना चाहिए क्योंकि हमार बास ऐसा को अथा पानी होते हैं तो हम लोग सिर्फ यह discuss करते हैं कि 15 दिन बाद आएगा कि नहीं या 20 दिन लेट आया पर हर साल बारिश होती है हम लोग खैर उसका प्रयोग उपयोग ठीक से नहीं करते है वो पानी चाहिए वो अलग बाद है पर मुझे नहीं लगता इतना बड़ा प्रेश वाट अब ग्राउंड वाटर तो कितना खीची रहा है तो वो प्रॉब्लम तो है अब जिसको कहते हैं एक सरोगेट वाटर का कॉंसेट रहता है कि अगर आप चावल एक्सपोर्ट कर रहे हैं और हर किलो चावल के लिए कितने किलो पानी लगता है और खासकर गन्ना तो सबसे क्रॉप है तो कुछ चीज़ां जैसे हमको डिसाइड करना चाइए चीनी और चावल अगर हम इंपोर्ट करें तो बेटर है हर चीज के लिए थोड़ी हमको सोचना चाइए कि बाकी बहुत देश है ना जहां पर वेतनाम वेगरा जैसे या इवन न्यूजिलेंड जैसे जहा हमको यूज भी और अच्छे से कर सकते हैं लेकिन इसलिए मैंने का कि ये एग्रिकल्चर में एग्रिकल्चर को एक साइलो बनाके देखेना तो नहीं चलेगा ये काफी चीजों से जुड़ा रहता है और इसमें ट्रेट पॉलिसी वाटर पॉलिसी और ये सारी चीजों को मि का ध्यान गया है आजादी के बाद से अभी तक देखें मेरे इसाब से जो एक हमने ट्रेंड तो मेरे ख्याल से पकड़ ही लिया है अब हमारा बेसिकली ध्यान जो है अगर देखें कि 70 साल में हमने काफी quantity पकड़ ली है और अब हमें quality पर ध्यान देना चाहिए मेरे ख्याल में काफी सोच रहा हूँ कि अगर आपको बोला जाए कि कौनसे institutions है सरकारी institutions या private institutions जिसमें outright success है उसमें कोई आपको शक ही नहीं है तो distinction मिला है उन लोगों को तो कौनसे institutions आप मानेंगे भारत में मेरी लिस्ट में एक है जैसे कि finance commission को ले लीजिए हर 5 साल बाद होता है finance commission और थोड़ा non-politically states और union government अगरी कर लेते हैं कि हम tax कैसे बाटेंगे वो एक बड़ी चीज है election तो खेर अपने आप में बड़ी success है ही हमने बात किया election commission हर 5 साल में election होते हैं कुछ लोग सवाल करते हैं कि अरे ये electoral voting machine में घपला है कि नहीं फर उसके अलावा election पे ज़्यादा तो तो वो एक है फिर delimitation commission भी मुझे लगता है जिसके बारे में discuss नहीं होता पर काफी बड़ा success है अब आप देखिए US में ये gerrymandering बहुत ज़्यादा होता है हर कोई मतलब अपने constituency को ऐसे shape करने की कोशिश करता है जिसकी उसे ज़्यादा vote मिले पर भारत में delimitation commission होता है जो क largely non-politically इस बात पर resolve कर लेता है क्योंकि उसमें हर party की representation होती है और उससे हम लोगोंने काफी बार ये इतना बड़ा problem नहीं सुनने है थोड़ा बहुत होता है by the way लेकिन कम होता है वो जो politics politics होते हैं वो कभी-कभी आपस में decide कर लेते हैं ठीक है ये मैं तेरे लिए छोड़ देता हूं तो तुम ये मेरे लिए छोड़ दो ये होता है लेकिन US जैसा तो नहीं है हिंदुस्तान में उनसे काफी अच्छा है deal limitation commission तो ये कुछ government वाले institutions है जो मतलब distinction number दूँगा मैं आपके ख्याल में और कोई है मेरे हिसाब से I mean distinction मेरे ख्याल से दिया सकता हूं ऐसा 76% है मेरे हिसाब से ISRO को मिलने चाहिए 76% number तो हमारा space program जो है उसने अगर हम बाकी sectors की quality देखें तो outperform किया है मैं ये नहीं बोलूँगा कि उनको भी मेरे मेरी उमीदे उनसे और भी ज्यादा है लेकिन definitely वो 61% वाले पे नहीं है वो 76% वाले पे मेरी उमीद उनसे 90% वाली है लेकिन वो definitely distinction पाएगी अगर हम देखें जो हमारा इंडिया का space program है उसने distinction वाला काम किया है हाँ और nuclear establishment, nuclear program वो भी एक मैं उसे distinction दूँगाई है यह भी देखना चाहिए कि कल के कौन से नए area है जो आज तक हम लोगों ने जो हैं ही नहीं क्योंकि दुनिया तो इतनी बदलती रहती है अगर हम सिर्फ उनी चीज़ों पर focus करें जो कि थे ही नहीं जिससे उन चीजों पर फोकस करें जो हैं और हम उन्हें कैसे बहतर बना सकते हैं तो ये तो एक तरीका हो गया लेकिन इतने सारे और चीजें होती हैं जो की है ही नहीं और हमें बनानी है और वो सबसे मुश्किल काम है कि हम वो चीजें कैसे बनाए जो कि हमारे यहाँ पर है ही नहीं तो ये मुझे लगता है कि ये तो बहुत अच्छी बात कि इस और बापने कि मतलब हम लोग हम लोग 50 साल वाले problem की बात आज कर रहे हैं तो हम लोग कहां सा सूचेंगे कि आगे हमें क्या करना है पर इसमें जैसे अब हम IT सेक्टर ले लें 1990 तक तो यही problem होगा हम लोग शायद सूच रहे नहीं होंगे कि क्या हो सकता है पर वो success कैसे हो गया मतलब क्या चीजे थी जो हम लोगों ने सही की कि 1990s में हमें उसमें एक advantage मिला और क्या उसके हम कुछ आगे के भविष्टे के लिए lessons ले सकते है मुझे तो लगता है जैसा काफी लोग बोलते हैं कि I mean IT सेक्टर जिस वज़े से हो गया ये काफी सारे accidents की वज़े से हो गया मुझे लगता नहीं कि कि किसी की planning की वज़े से हो गया और वो काफी सारे accidents जो थे वो इसी टाइप के थे कि हम लोगों ने higher education में काफी ज़्यादा पैसा खर्च किया था वज़ाए इसके कि हम primary पे खर्च करते हैं उसके हमें नुकसान हुए लेकिन उसकी वज़े से हमारे पास एक छोटा तपका काफी qualified लोगों का था दूसरी चीज मैं बोलूँगा कि अब IT सेक्टर में देखें तो एक हमको जो IT सेक्टर के लिए काफी सारी चीज़े एक साथ हैं कि जो telecom revolution हुआ सिर्फ computers अच्छे होते तो हिंदुस्तान IT सेक्टर में और उसकी वज़े से दुनिया एक तरह से थोड़ी छोटी हो गई तो आप एक जगे से दूसरी जगे का संपर्क जो है वो बहुत अच्छा हो गया तो वो संपर्क तो काफी बड़ा सक्सेस इंडियन IT का वो IT का नहीं है वो telecom का है एक तरह से और हमारे पास में लोग भी थे और एक जो कहना चाहिए labor arbitrage जिसको बोलते है कि हिंदुस्तान में लोगों की salaries कम थी और suddenly अभी कोई फ़रा के नहीं पड़ता है कि आदमी नियू यॉर्क में बैठा है कि बैंगलोर में बैठा है और आप बैंगलोर में उसकी salary कम है तो एक सीधा साथा आकड़ा बन गया और उसका एक हमको बहुत बड़ा success मिला तो ये मुझे लगता है कि काफी सारे जो हैं चीजें एक साथ हाई और उसने ये एक success story और काफी बड़ी success story create कर दी तो अब ऐसा हम सोचें कि हम दोबारा से अच्छे accidents कैसे बना है लग का तो रोल था ही पर जैसे आपने बोला पहले कि एक छोटा तपका था लोगों का जो अच्छी तरीके से trained थे कि जब ये मौका आया उन्होंने उसका बहुत अच्छे से फायदा उठाया अब वही आप देखिए क्या हम लोग आज की date में ऐसा एक छोटा सा तपका भी create कर पाने है जो जैसे की AI या machine learning पर में भी success कर सके आगे जाए पर वही मैंने का एक ही वज़ा नहीं है बाकी भी वज़ा होनी चीए तो AI के space में भी हम services में तो अच्छा करते रहेंगे हमने innovation जो basic innovation है उसमें हमने नहीं किया है बहुत अच्छा तो वो मुझे लगता है वो एक हमारा school अगर हम चाहते हैं कि हम overall luck increase करें तो हमको basic schooling improve करें तो बहुत ज़्यदा sectors में हम अच्छे हो जाएंगे अब अगर IT जैसी चीज़ देखे तो हम हमेशा सोचेंगे कि हम specific चीज़ों में कैसे अच्छे हो और फिर आप lucky हो सकते हैं luck को आप ऐसे सिर्फ आप bet लेकर के चाहें कि हम बस इसी में lucky होना चाहते हैं तो ऐसा तो नहीं हो जाता है समझदारी इसमें कि आप खुद मजबूत हो जाएं फिर जैसा आपने काफिर जो मौका आएगा अच्छे लोग उन मौकों को खुद से ढूंड लेंगे सरकारों के लिए इस चीज़ों के मौके को ढूंडना मुश्किल होता है लेकिन ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते तो मैं बोलूगा कि सरकार में जो बिरोक्रेसी वेगरा की कॉलिटी जो है वो मेरे ख्याल से और आगे होनी चाहिए मैं काफी बार बाकी देशों की रिपोर्ट्स वगएरा देखता हूं कि आगे हमें क्या करना चाहिए और उस तरीके की जो ठिंकिंग होती है कि हम आगे क्या करें अगले दस साल में हमारी क्या जरूरते हैं वो उस तरीके का डिस्केशन मैं हंदुस्तान में कम देखता हूँ, ब्यूरोक्रेसी में भी, प्लानिंग वेगरा में भी, usually हमारा discussion यह रहता है, जो कि हमारा आज भी जैसे focus, हम आजादी के बाद, हम लेखा जोखा कर रहे थे, तो obviously यह है, लेकिन सारा साल में यही रहता है कि भई, आज कि हमारी क्या समस्या है, और अगले साल हम क्या solve कर सकते हैं, काफी, even नीति आयोग वेगरा, जैसे आयोग जो भी है, उनकी consultation में भी यह रहता है, कि हम दोनों ही लोग उनमें participate कियो हैं, वो बोलते हैं कि भई, कुछ ऐसा बता हो, कि अगले बारा महिने में कुछ हो जाए, तो यह बहुत ही short term thinking है, मेरे ख्याल से हमको अगर यह balance करना पड़े, कैसे हम हमारे पास ऐसे institutions होने चाहिए, जो कि थोड़ी 10 साल की thinking, 25 साल की thinking भी रखें, और सिर्फ 1 साल 2 साल की thinking ना रखें, तो democracy में यह बहुत अच्छा है कि सरकारें rotate होती रहती हैं, लेकिन हमको कुछ institutions create करने चाहिए, जैसे तुमने बूला finance commission एक थोड़ा अलग institution है electoral, उसी तरह से हमारे पास कुछ और institution होने चाहिए, जो कि political control में और democratic control में ही हो लेकिन उनका institutional nature अच्छर ऐसा होना चाहिए, कि वो हमेशा थोड़ा दूर की सोच रहे हैं हम, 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 और सौरव बैस में मुझे बहुत एक दिल्चस्प बात याद है, अभी Australia ने कुछी दिनों पहले India Economic Strategy Report 2035 release किये, मतलब India ने खुद की India Economic Strategy 2035 उन्होंने किये वो हम पर pressure डाल रहे हैं कि यार तुम ऐसा सोचो, क्योंकि ये शायद उनके लिए भी अच्छा होगा क्योंकि ओविसलिया चाहता है कि हिंदुस्तान मजबूत हो क्योंकि उनके लिए मजबूत हिंदुस्तान अच्छा है जो उनके लिए महत्वपूर्ण होंगे भारत में वो सब analysis उन्होंने किया तो मतलब वही बात वापस आती है कि थोड़ा दूर की सोचना है हमारे कुछ institution दिल्कुल और मैं फिर यहां पर बोलूँगा कि यहां हमारे यहां फिर से जो है एक quality cliff है हर जगे पर मतलब हम कुछ चंद लोगों पर बहुत निर्भर करते रहते हैं मतलब मेरे खाल से यहां फिर quality है भी हमको recruit करनी नहीं आती है इतना बड़ा देश है हमारे यहां पर अच्छे लोग है भी और सरकार को थोड़ा सीखना भी है कि हम कैसे उनको recruit करें कैसे उनको शामिल करें मुझे तो समझ में याद cabinet में ही चार लोगों से ज़्यादा कोई लोग important नहीं है तो मतलब उस level पर ही हर कोई आप देखो तो ऐसा नहीं है कि कोई सारे minister बहुत important है और सिर्फ कोई यही सरकार नहीं पिछले सरकार में प्रड़ा मुखर जी हर किसी group of minister के chairman होते थे एक ही इंसान कि बाकी किसी को तो आता ही नहीं कुछ करना जैसे हैं तो अभी भी ऐसा ही हाल है कुछ 3-4 लोग है जो कि करते रहते हैं तो यह कुई किसी सरकार विशेश की बात नहीं है तो सौरब अनतिस बात पर करते हैं कि हम लोग क्या कर सकते हैं इसमें और listeners जैसे हैं हमारे वो जब इस बात पर reflection करेंगे कि 70 साल में भारत ने क्या किया है क्या नहीं किया है वो क्या कर सकते हैं आगे जाके मुझे लगता है जैसे हमारी जो discussion से निकला मेरे ख्याल से अब सब लोगों को और एक चीज़ हमने देखी कि हमारी democracy काम करती है अगर हम अपने politicians को बोलें कि ये हमारे लिए जरूरी है तो वो इस मामले में वो बिल्कुल नालायक नहीं है वो चीज़ करते हैं हमको उनको बताने की जरूरत है तो I think हम सब को बोलने की जरूरत है एक साथ कि हमारे लिए quality जरूरी है और हमको quality चाहिए ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ phone दे दिया उससे खुश मत रही है ये phones पूरा समय चलना चाहिए ये हमारा signal 4G से 2G नहीं होते रहना चाहिए कि हम एक कॉलोनी से दूसरी कॉलोनी में जाए और call drop नहीं होने चाहिए तो ये खेर phone की बात है अब बिजली आती है बिजली आनी ही important नहीं है इतना जंडा मत गाड़ी है कि आपने हर जगे बिजली दे दी ये अब कल की बात हो गई है आज की बात है कि ये बिजली की quality की report दीजी तो हमको quality demand करनी है quantity के over और हम demand करेंगे तो वो respond करेंगे और जो दूसरी चीज़ बिल्कुल और कोई भी party हो आपकी पसंदीदा party हो या ना हो power में पर जब तक हम लोग demanding नहीं रहेंगे तो हमें वो result नहीं मिलेंगे जिए हमें चाहिए और मेरे कहाल से सब party सुनती है ये चीज़ और हमको हर level पर करना और दूसरा जो main चीज़ है अगर हम एक थोड़ा गाउं का romance कम करके थोड़ा शहरों से romance चालू करतें क्योंकि हमारे सारे fiction में, movies वगरा में ये शहर एक villain type के रहते हैं लेकिन शहर ज़रूरी है और हमको शहर चाहिए और अगर मेरे के साब से हम अपने politicians को बोलें कि हमारे लिए शहर ज़रूरी है तो उनको भी लगेगा, सबको लगता है कि शहर एक थोड़ा necessary evil type है और ideally तो सबको गाओं में होना चाहिए लेकिन वो एक आभाव का चीज है, उससे हिंदुस्तान तरक्की नहीं करेगा, हमको अच्छे शहर चाहिए यानि उसका मतब है कि हमको decentralization चाहिए power का और हमको सशक्त local government चाहिए तो मैं बोलूँगा quality पे focus, local government पे focus और हमको national government सबकों की demand कम करनी चाहिए और बोलनी चाहिए तुमने 10 साल का क्या plan बनाया ये बताओ ये अगर हम सवाल अलग politicians से अलग सवाल पूछना शुरू करते तो ये काफी बड़ी victory होगी हमारे लिए हमको प्रधान मंतरी से ये नहीं पूछना चाहिए कि सड़क ठीक कर दो और MLA से भी ये पूछना चाहिए कि सड़क ठीक कर दो MLA से पूछना चाहिए school ठीक कर दो corporator से पूछना चाहिए सड़क ठीक कर दो प्रधान मंतरी से पूछना चाहिए सी बात थी ये पर किसी lecture में मैंने सुना था किसी ने कहा था कि और यही question किया गया उन्हें उनसे कि हमें क्या करना चाहिए भारत के भविशे के लिए और उन्होंने अच्छा जवाब दिया था कि आप जिस भी क्षेतर में है उसमें एकदम number one बनने की ख्वाइश रखिये और quality खुद की जब बहतर होगी तो भारत की भी quality अपने आप बहतर होई जाएगी मतलब ऐसा नहीं है कि हर किसी को एक NGO खोलना है या हर किसी को कुछ अलग करना है जिससे की भारत की बहतर ही हो अगर हम लोग जो कर रहे हैं वही सबसे बहतर करें तो उसमें भी भारत की तो प्रोग्रेस है यह तो मतलब बहुत पते की बात करी प्रणे तुमने सौ पते पे एक पते की बात ठीक है सौरब तो इसी सकारात्मक नोट पर इंडिपेंडेंडेंस डे का ये स्पेशल पुल्याबाजी एपिसोड खतम करते हैं और सबको हैपी इंडिपेंडेंडेंस डे बिल्कुल सबको बहुत बहुत बधाई हो और 71 साल की आजादी पे जाके कहीं लड़ू ज़रूर खाके आई है बिल्कुल थैंक यू तो उमीद है आपको मज़ा आया पुल्याबाजी में शामिल होने के लिए हमसे मिले पुल्याबाजी at gmail.com या फिर at पुल्याबाजी ट्विटर पर फिर मिलेंगे अगली पुल्याबाजी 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 अग्ष्ट पुल्याबाजी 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 पुल्याबाजी